Hello friends, welcome to my channel Science Learners. Today we got a big that uh, students are waiting for the D Pharma second year result. So the D Pharma second year provisional result is declared. जो D pharma second year के स्टूडेंट था उनका रिज़ल्ट आज आउट हो गया। provisional result कॉलेज को आ गया है। आप अपने अपने कॉलेज में kindly you go and ask और एल्स you check कि किनका क्या रिज़ल्ट है। ये ओल्ड सिलेबस वालों का था जिन्होंने अभी अभी एग्ज़ाम दिया था और सितंबर में और उनका रिज़ल्ट वेटिंग में थे वो लोग। इसके साथ ही रिज़ल्ट तो आज आउट हो गया है। एक और आपको इन्फॉर्मेशन देना है कि जो अभी सैपली के बच्चे थे ओल्ड सिलेबस वाले और न्यू सिलेबस वाले, सबका एग्ज़ाम अभी थर्टी दिसंबर से कंफर्म है क्योंकि सबका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह भी आ गया है, तो अब पोस्टपोन्ड होने का कोई चांस नहीं दिख रहा। तो इसी को थर्टी दिसंबर 2022 को जो एग्ज़ाम हेल्ड हुआ है उसी को फाइनल समझ के आप पढ़ना है। और एग्ज़ाम फ़ीस की डेट भी आ चुकी है, आज लास्ट डेट या कल तक आपको भरने का चांस देंगे, उसके बाद फ़ाइन के साथ है। तो आप नेक्स्ट अब प्रिपरेशन जो है, जो एग्ज़ाम है उसकी तैयारी करें। और रिज़ल्ट जो जो वेटिंग में थे, जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट थे या सैपली के थे, ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों का रिज़ल्ट आज आउट हो गया है। आप अपने अपने रिज़ल्ट मालूम कर लीजिए। और साथ में आपको इन्फॉर्मेशन देना है कि आ, ये एडमिशन्स भी ओपन हो चुके हैं। अगर आपको बीदर में, Karnataka में एडमिशन चाहिए D Pharm का, टू इयर्स का कोर्स होता है, तो उसके लिए आपको व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ पे कंफर्म कीजिए, वहाँ पे आप कांटेक्ट कीजिए। आपको ऑनलाइन एंड ऑफलाइन एजुकेशन और पूरे एकेडमी का जो भी हेल्प होता है, रिकॉर्ड बुक, ये सब आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो सबसे पहले तो ये बड़ी खबर है कि रिज़ल्ट आउट हो गया है। आपको जा कर के अपना जो भी बच्चे, जो ओल्ड सिलेबस के बच्चे थे, जो सेकंड ईयर का एग्ज़ाम दिए थे, सैपली वाले बच्चे थे, सबको अपना अपना रिज़ल्ट अब चेक कर लेना है। For next update keep on watching my channel Science Learner. Till then take care, thank you.